Hey guys, welcome to crazy GS Adda. तो आज हम आप लोग के फ्रेंड्स जो bihar police fireman का सेट इससे पहले एक करा दिए हैं, आज हम सेट नंबर दो के लेके आए हैं। इसमें हम दस क्वेश्चन बताएंगे और दसों क्वेश्चन static gk से रिलेटेड होंगे। तो फ्रेंड्स इस दस दस क्वेश्चन को हम विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ मतलब डिस्कशन करने वाले इस वीडियो में। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि आप लोग को पता ही होगा सत्ताईस मार्च को मतलब bihar police fireman का एग्जाम डेट आ गए हैं फ्रेंड्स। उसी को देखते हुए हम फ्रेंड्स static gk का सेट करा रहे हैं। तो फ्रेंड्स जो कि आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। तो कुल पता ही पोस्ट कितना था, तेईस सौ अस्सी पोस्ट था। तो चलते हैं अब क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, पाक स्ट्रेट या जिसको हम लोग बोलते हैं पाक जल डमरू मध्य कहाँ से सबसे नज़दीक होगा? तो बताना फ्रेंड्स, जो पाक स्ट्रेट था, पाक जल डमरू मध्य कहाँ से सबसे नज़दीक पड़ेगा, कम दूरी सबसे नज़दीक। ऑप्शन में आपको दिया महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स, तमिलनाडु। तमिलनाडु से सबसे नज़दीक पड़ेगा पाक स्ट्रेट। क्योंकि देखिए ये हम बताएंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चन कि पाक स्ट्रेट जो है ये किन के बीच है, किन को अलग करता है, किन को जोड़ता है। सभी क्वेश्चन को बताएंगे पॉइंट बाय पॉइंट, आप लोग सिर्फ ध्यान रखिएगा। पहला क्वेश्चन बनेगा कि जो पाक स्ट्रेट है, पाक जल डमरू मध्य किन दो जो स्थल है उनको अलग करता है, किन दो देशों को? तो ये भारत और श्रीलंका को अलग करता है। भारत को श्रीलंका से कौन अलग करता है? पाक स्ट्रेट या पाक जलडमरू मध्य, और या बोलिए मन्नार की खाड़ी, आप उसे भी बोल सकते हैं। और जोड़ता है किसको ये? तो ये बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ता है। कौन? पाक जल डमरू मध्य या पाक जल संधि बोलिए या मन्नार की खाड़ी बोलिए। सबका क्वेश्चन कहने का यही मतलब है कि पाक जल संधि या मन्नार की खाड़ी किनको अलग करती है? तो ये भारत को श्रीलंका से अलग करती है और मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी को दोनों को जोड़ती है। आप इसे याद रखिएगा। और सबसे नज़दीक कहाँ से पड़ेगा, इस क्वेश्चन में ही पूछा जा रहा था, तो सबसे नज़दीक पड़ेगा तमिलनाडु से। कहाँ से? तमिलनाडु से। आप इसे भी याद रखिएगा। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। <clears throat> अगला क्वेश्चन है कि कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स बताना है आपको, अगर कांच पर हमको लिखना है तो किस अम्ल का प्रयोग करेंगे, तभी लिखा जाएगा कांच पर। कांच जानते हैं ना फ्रेंड्स। ऑप्शन में आपको दिया सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल, एसिटिक एसिड यानी अम्ल। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल का प्रयोग करते हैं हम लोग कांच पर लिखने के लिए। और कांच पर जो लिखने की प्रक्रिया है उसे क्या कहा जाता है? इचिंग ऑन ग्लास, जिसको हम लोग बोलते हैं कांच पर खुजली, नहीं कांच पर खुजली इसको हिंदी में बोलते हैं। और उसके लिखने की प्रक्रिया को इचिंग ऑन ग्लास कहा मतलब कहा जाता है। और किस अम्ल का प्रयोग करते हैं हम लोग कांच पर लिखने के लिए? तो हम लोग कांच पर लिखने के लिए हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल का प्रयोग करते हैं। इसका रासायनिक सूत्र है एच एफ, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल। आप इसे याद रखिएगा चूंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन है कि एक जहाज एक नदी से समुद्र में पहुंचता है तब होता है, क्या होता है? ऑप्शन आपको दिया है, नीचे की ओर गिरता है, ऊपर की ओर उठता है और वैसा ही स्तर बना रहता है, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जहाज से कहाँ से कहाँ जा रहा है? नदी से समुद्र में जा रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए, जब जहाज नदी से समुद्र में जाएगा तो ऊपर की ओर उठेगा, किधर? ऊपर की ओर, उधर मतलब उठेगा, ऊपर डायरेक्शन की ओर उठेगा। अगर वहीं पूछता है कि जहाज जब समुद्र से नदी पर आता है, नदी की ओर आता है, तब क्या होता है? तो वो नीचे की ओर जाता है, नीचे की ओर गिरता है। जहाज जब समुद्र से नदी की ओर आएगा तो नीचे की ओर जाएगा, जब नदी से समुद्र की ओर जाएगा तो ऊपर की ओर जाएगा, ऊपर की ओर उठेगा। तो इसलिए इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी ऊपर की ओर उठता है। जब जहाज नदी से समुद्र में पहुंचता है तो वो ऊपर की ओर उठता है, किधर? ऊपर की ओर उठता है। आप दोनों को याद रखिएगा, समुद्र से नदी में जाएगा तो नीचे की ओर, नदी से समुद्र में जाएगा तो ऊपर की ओर। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि लाफिंग गैस है, ये क्वेश्चन तो बहुत बार पूछा, बहुत सारे एग्जाम पूछा है कि लाफिंग गैस है, आपको बताना इसका सूत्र यहाँ ऑप्शन में दिया है। एन ओ को कहते हैं, सी ओ को, एन टू ओ को, एस ओ टू को। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स, एन टू ओ यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड को लाफिंग गैस कहते हैं। किसे? नाइट्रस ऑक्साइड को फ्रेंड्स लाफिंग गैस कहते हैं। और अमोनियम नाइट्रेट को 200 डिग्री सेल्सियस पर गरमाने पर इसको मतलब बनाया जाता है, किसे? लाफिंग गैस को। आप इसे याद रखिएगा। और देखिए नाइट्रस ऑक्साइड को सूंघने से जो एक उत्तेजना उत्पन्न होती है जिसके कारण हंसी आने लगती है, इसलिए इसको हम लोग हास्य गैस बोलते हैं या लाफिंग गैस बोलते हैं। किसे? नाइट्रस ऑक्साइड को। इसका सूत्र होता है एन टू ओ। आप इसे याद रखिएगा, चूंकि बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बहुत बार पूछा भी है कि लाफिंग गैस किसे कहते हैं। तो एन टू ओ यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड को लाफिंग गैस या हास्य गैस के नाम से हम लोग जानते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि ली कार्बूजियर था एक प्रसिद्ध क्या था? जो ली कार्बूजियर था वो क्या था? ऑप्शन में आपको दिया वास्तुशिल्पी, उसके बाद चित्रकार, संगीतकार, खोजकर्ता। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स, वास्तुशिल्पी था। ये क्या था? वास्तुशिल्पी था। कौन? ली कार्बूजियर। ली कार्बूजियर ये वास्तुशिल्पी था फ्रेंड्स। ये चंडीगढ़ में बहुत सारे महल का मतलब, मतलब रूपरेखा तैयार किया था, डिजाइन तैयार किया था। कौन? ली कार्बूजियर। ये चूंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट व्यक्ति थे और इनका नाम था चार्ल्स एडवर्ड जेनरेट, जिसे हम लोग ली कार्बूजियर के नाम से जाना जाता है, जानते हैं। और ये फ्रांसीसी वास्तु मतलब शिल्पी थे और ये चंडीगढ़ में अनेक भवन जो होते थे उनका वास्तुलिपि मतलब किए थे। कौन? ली कार्बूजियर। ये क्या थे? वास्तुशिल्पी। आप इसे याद रखिएगा, बहुत बार ये भी क्वेश्चन पूछा था, इसलिए हम आपको करा रहे हैं। क्योंकि देखिए जो 10 क्वेश्चन बताते हैं, 10 ना क्वेश्चन कोई ना कोई एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसलिए हम आपको एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ करा दे रहे हैं ताकि आपको हेल्पफुल मिल सके। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी कर दीजिए ताकि हम और इसी तरह से क्वेश्चन के साथ मतलब आपको बताएं विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ।
तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि चंद्रमा को पृथ्वी के चारों ओर एक बार घूमने में निकटतम समय लगता है। तो बताना कि चंद्रमा यानी चांद को पृथ्वी के चारों ओर एक बार घूमने में कितना समय लगता है। ऑप्शन में आपको दिया 12 घंटे, 365 दिन, 28 दिन, 24 घंटे। तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन सी यानी कि 28 दिन। तो वैसे तो फ्रेंड्स कि 28 दिन नहीं लगता है चंद्रमा को यानी चांद को पृथ्वी का एक चक्कर लगाने में 28 दिन नहीं लगता, उससे कम लगता है। तो कितना लगता है फ्रेंड्स? 27 दिन 8 घंटा लगता है। तो 27 दिन 8 घंटा लगता है चांद को पृथ्वी का एक चक्कर लगाने में। तो यहाँ पे 27 दिन 8 घंटा तो नहीं दिया ऑप्शन में, उसके नज़दीक में कौन दिया, निकटतम कौन दिया? तो 28 दिन दिया है ना, 27 दिन 8 घंटे के नज़दीक में कौन, 28 दिन है। तो इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स, 28 दिन चंद्रमा को पृथ्वी के एक चक्कर लगाने में लगता है। आप इसे याद रखिएगा, 27 दिन 8 घंटे लगते हैं, आप ये याद रखिएगा। और पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन है? चांद है। कौन है? चांद है। आप इसे भी याद रखिएगा, बहुत बार पूछा है कि पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है, तो वो चांद है, चंद्रमा ही है। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि केरल का जो उच्च न्यायालय है वो कहाँ पे स्थित है? केरल का जो हाई कोर्ट है वो कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन में आपको दिया तिरुवनंतपुरम, कोचीन, एर्नाकुलम, कोट्टायम। तो इसका आंसर आप लोग फ्रेंड्स तिरुवनंतपुरम में मत मार दीजिए, क्योंकि देखिए केरल का राजधानी तिरुवनंतपुरम है, तो वहाँ ये नहीं कि मतलब वहाँ राजधानी तो वहीं उसका हाई कोर्ट होगा, ये नहीं है, ऐसा नहीं होता है। केरल का उच्च न्यायालय कहाँ पे है? एर्नाकुलम में। कहाँ पे है? एर्नाकुलम में। अब मध्य प्रदेश का पूछेगा तो वो भोपाल नहीं मार दीजिएगा, तो जबलपुर में है। मध्य, मध्य प्रदेश का हाईकोर्ट जबलपुर में है। यहाँ पे पूछ रहा है केरल का उच्च न्यायालय कहाँ है, तो एर्नाकुलम में है, तिरुवनंतपुरम में नहीं, एर्नाकुलम में है। केरल का उच्च न्यायालय कहाँ है? तो एर्नाकुलम में है केरल का उच्च न्यायालय, और इनका स्थापना किया गया था उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में। और केरल के जो उच्च न्यायालय है एर्नाकुलम में स्थित है, इनके अंतर्गत केरल और लक्षद्वीप के विशेष मतलब जो क्षेत्राधिकार आते हैं, मतलब मान लें लक्षद्वीप में कुछ मतलब ये करना है तो उसका भी फैसला कौन कौन करता है, तो केरल हाईकोर्ट ही करता है। और केरल हाईकोर्ट कहाँ पर स्थित है, तो एर्नाकुलम में स्थित है। आप इसे भी याद रखिएगा। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि किस राजनीतिक दल की स्थापना स्वतंत्रता से पूर्व हुई थी? बताना, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा एग्जाम में फ्रेंड्स कि कौन सा राजनीतिक दल है जिसका स्थापना मतलब आज़ादी से पहले किया गया था, यानी हम लोग जब आज़ाद हुए थे 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में, उससे पहले किया गया था। ऐसा कौन सा राजनीतिक दल है उनका स्थापना आज़ादी से पहले किया गया था? ऑप्शन आपको दिया जनसंघ, स्वतंत्रता पार्टी, भारत का साम्यवादी दल, उसके बाद इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हम बता दें फ्रेंड्स, ऑप्शन सी हो जाएगा भारत का साम्यवादी दल। तो फ्रेंड्स भारत का साम्यवादी दल, इनका स्थापना फ्रेंड्स देखिए स्वतंत्रता से पूर्व हुआ मतलब हुआ हो चुका था। और कब हुआ था हम उसको बता दे रही है, 1925 ईस्वी में भारत के साम्यवादी दल की स्थापना स्वतंत्रता से पूर्व कब हुआ था? 1925 ईस्वी में। कब हुआ था? 1925 ईस्वी में। आप इसे याद रखिएगा, एकमात्र राजनीतिक दल जिनका आज़ादी से पहले स्थापना हुआ था किसका? भारत का साम्यवादी दल का। कब हुआ था? 1925 ईस्वी में। और ऑप्शन ए में दिया जनसंघ, जनसंघ का स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था और स्वतंत्रता पार्टी का स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में किया गया था। तो आप सभी बातों को याद रखिएगा। इसमें पूछा जा रहा था कि आज़ादी से पहले कौन सा राजनीतिक दल का स्थापना हुआ था, तो भारत का साम्यवादी दल। तो आप सभी क्वेश्चन को याद रखिएगा, जितने भी क्वेश्चन बता दे रहे हैं सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि सोनार मुख्यतः उपयोग किया जाता है, किसके द्वारा सोनार का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपको दिया डॉक्टरों के द्वारा, इंजीनियरों के द्वारा, अंतरिक्ष यात्रियों के द्वारा, उसके बाद समुद्री यात्रियों के द्वारा। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड्स, समुद्री यात्रियों के द्वारा सोनार का उपयोग किया जाता है। सोनार का फुल फॉर्म पूछेगा तो sound of navigation and ranging, sound of navigation and ranging इसका फुल फॉर्म होता है। और इनका जो प्रयोग किया जाता है किसके किसके द्वारा, तो समुद्री यात्रियों के द्वारा इनका प्रयोग किया जाता है। और इसके द्वारा पनडुब्बियों का पता लगाता है, समुद्र की गहराई नापता है, तथा समुद्र तल के जो मानचित्र है तो उनमें बनाना आदि शामिल है इनके द्वारा। किनके द्वारा? सोनार के द्वारा। और इनका प्रयोग किया जाता है समुद्री यात्रियों के द्वारा, न कि डॉक्टर, इंजीनियर, अंतरिक्ष यात्री। किसके द्वारा? तो समुद्री यात्रियों के द्वारा सोनार का उपयोग किया जाता है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है हम उससे भी बता दिए, आप लोग इसे याद रखिएगा। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। आज का ये टॉप टेन क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि सेलुलर और मॉलिकुलर जीव विज्ञान का केंद्र स्थित है। तो आपको बताना है कि सेलुलर और मॉलिकुलर जीव विज्ञान का केंद्र कहाँ पे स्थित है। ऑप्शन आपको दिया नई दिल्ली में, पटना में, उसके बाद जयपुर में, हैदराबाद में। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड्स, हैदराबाद। तो हैदराबाद में ही फ्रेंड्स सेलुलर और मॉलिकुलर जो बायोलॉजी है उसका केंद्र कहाँ पे है? हैदराबाद में। इसको हिंदी में बोलते हैं कोशिकीय एवं आणविक जीव विज्ञान, इनको इंग्लिश में बोलते हैं सेलुलर एंड मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का केंद्र कहाँ है? जो कि हैदराबाद में है। और ये कोशिका के सूक्ष्म अध्ययन की सुविधा प्रदान करता है। जो कोशिका होता है, सेल होता है, उनका सूक्ष्म अध्ययन का ये सुविधा प्रदान करता है। और इसका केंद्र कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में है। हैदराबाद किसकी राजधानी है? तेलंगाना की। इससे पहले इसका मतलब किसकी राजधानी थी? आंध्र प्रदेश की थी। आंध्र प्रदेश का अब नहीं रहा, आंध्र प्रदेश का अब राजधानी है अमरावती। कौन है? अमरावती। इसके अलावा तीन मतलब दो और थे, विशाखापत्तनम और <coughs> मतलब क्या थे फ्रेंड्स, विशाखापत्तनम हुआ, अमरावती हुआ, कुरनूल हुआ, लेकिन अभी वर्तमान में अमरावती अभी याद रखिएगा आंध्र प्रदेश का, और तेलंगाना का हैदराबाद। तो ये सारे क्वेश्चन थे जो कि हम आपको बता दिए। I hope सारे क्वेश्चन समझ लिए होंगे विद एक्स्ट्रा फैक्ट जो करा रहे हैं आप लोग को बहुत ही अच्छा लगा। अगर आपको वीडियो मेरा अच्छा लगा तो मेरा यूट्यूब चैनल Crazy Gs Adda को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, धन्यवाद। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेट के साथ।